नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 12 जनवरी 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले के निवासी प्रोफेसर जसमेर दलाल को Nils Laser Op memorial award से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी जींद जिले के निवासी प्रोफेसर जसमेर दलाल को Nils Laser Op memorial award से सम्मानित किया गया है। लुआस के assistant professor doctor Jasmer Dalal को Indian society for study of animal production ने professor Nils Laser Op memorial award से सम्मानित किया गया है। क्यों दिया गया इन्हें यह अवार्ड? क्योंकि इन्होंने पशुओं में किए जाने वाले कृत्रिम गर्भाधान के लिए तैयार किए जाने वाले बीज को बचाने और प्रेगनेंसी क्षमता को बढ़ाने पर सफल रिसर्च किया है और उन्हें यह अवार्ड केरल में हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय स्तर कॉन्फ्रेंस में दिया गया है। लुवास के assistant professor doctor Jasmer Dalal Jind जिले के मलाली गांव के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतेश्वर मंदिर और रानी का तालाब कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भूतेश्वर मंदिर आपका जींद जिले में और रानी का तालाब भी आपका जींद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जींद के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो जींद के किले का निर्माण गजपत सिंह के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जींद जिले की सीमा कितने जिलों से लगती है, यानी हरियाणा के कितने जिलों से लगती है? तो दोस्तों जींद जिले की सीमा सात जिलों से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का हृदय किस जिले को कहा जाता है? तो हरियाणा का हृदय भी जींद जिले को कहा जाता है। इसके अलावा इसे जयंती देवी नगर के नाम से भी जाना जाता है और इसकी स्थापना आपकी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार के द्वारा आईटीआई से पास उद्यमी को राज्य स्तर अवार्ड पर कितने रुपए की राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रहेगा, यानी हरियाणा सरकार के द्वारा आईटीआई से पास युवाओं उद्यमी को राज्य स्तर अवार्ड पर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यानी तीन पुरस्कार दिए जाएंगे और इसकी राशि प्रथम पुरस्कार के लिए पचास हजार, सेकंड के लिए चालीस हजार और फोर्थ यानी तीसरे के लिए आपकी तीस हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी।
इसके अलावा जिला स्तर पर यह राशि आपकी दस हज़ार, सेकंड पुरस्कार आपका सात हज़ार पाँच सौ रुपये और थर्ड पुरस्कार आपका पाँच हज़ार रुपये प्रदान किया जाएगा, यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। और स्टेट लेवल पर आपका राज्य स्तर अवार्ड पर पचास हज़ार फर्स्ट पुरस्कार, सेकंड चालीस हज़ार और थर्ड आपका तीस हज़ार रुपये प्रदान किया जाएगा। और इसकी घोषणा की गई है मूलचंद शर्मा के द्वारा। मूलचंद शर्मा का निर्वाचन क्षेत्र बल्लभगढ़ है और इनके पास कौन कौन से विभाग है यह भी हम जान लेते हैं। इनके पास परिवहन, खान एवं भूविज्ञान, कौशल विकास एवं औद्योगिकी प्रशिक्षण और निर्वाचन, ये सभी विभाग मूलचंद शर्मा को प्रदान किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जीनोम सीक्वेंसिंग लैब कहाँ स्थापित की जाएगी? तो दोस्तों यह आपकी पंचकूला जिले में इसको स्थापित किया जाएगा। इससे पहले आपकी एक जीनोम सीक्वेंसिंग लैब हरियाणा के रोहतक जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बड़खल झील और अरावली गोल्फ का मैदान कहाँ पर है? तो बड़खल झील आपकी फरीदाबाद में और अरावली गोल्फ मैदान भी आपका फरीदाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेहंदी के उत्पादन में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो मेहंदी के उत्पादन में हरियाणा का फरीदाबाद जिला पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने गंभीर संकट जल से जूझ रहे प्रदेश के कितने गाँव को रेड जोन में शामिल किया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा, यानी 1780 गाँव को गंभीर जल संकट से जूझ रहे प्रदेश के 1780 गाँव को रेड जोन में शामिल किया गया है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। पूरी दुनिया में उन्नीस सौ तिरानवे से प्रत्येक 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है। उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य विश्व के सभी विकसित देशों में स्वच्छ सुरक्षित जल की उपलब्धता सुनिश्चित कराना और साथ ही जल संरक्षण के महत्व पर ध्यान केंद्रित करना है। विश्व जल दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इस 2021 की जो आपकी थीम है वैल्यूइंग वाटर, यानी पानी का मूल्यांकन, जो कि 2021 की थीम है। विश्व जल दिवस मनाने की अनूठी पहल रियो डी जनेरियो में 1922 में आयोजित पर्यावरण तथा विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के द्वारा आयोजित कार्यक्रम में की गई थी और उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र ने इस दिवस को वार्षिक कार्यक्रम के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो जो आपका विश्व पृथ्वी दिवस है आपका 22 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश में भूजल स्तर के आधार पर इन्हें कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? तो हरियाणा प्रदेश में भूजल स्तर के आधार पर इन्हें तीन श्रेणियों में बांटा गया है।
जिसमें आपकी गुलाबी, बैंगनी और नीली ये तीन श्रेणियाँ हैं और भूजल स्तर के आधार पर इन्हें तीन श्रेणियों में बांटा गया है। गुलाबी श्रेणियों में यानी जहाँ पर 10 वर्षों में आपका भूजल स्तर 20 से 30 डिग्री के मध्य गिर गया है, उसे गुलाबी श्रेणी में रखा गया है। बैंगनी श्रेणी में इसे 1.51 से लेकर 3 मीटर प्रति वर्ष जहाँ पर भूजल का स्तर गिरा है वहाँ पर इसे बैंगनी श्रेणी रखा गया है। और नीली श्रेणी आपकी जो थर्ड श्रेणी है, जहाँ पर भूजल का स्तर 0.01 से 1.5 मीटर प्रति वर्ष गिरा है, वहाँ पर आपका भूजल का स्तर आपके नीली श्रेणी में रखा गया है। यानी तीन श्रेणियाँ हैं आपकी जो भूजल के स्तर पर हरियाणा प्रदेश में तीन श्रेणियों में इन्हें बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा कृषि विपणन बोर्ड के चेयरमैन कौन है? तो कृषि विपणन बोर्ड के चेयरमैन श्री कृष्णा अहलावत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वन विकास निगम के चेयरमैन कौन है? तो वन विकास के चेयरमैन आपके धर्मपाल गोदर, जो कि वन विकास निगम के चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में all India sub junior ranking badminton tournament का समापन किया गया है? तो दोस्तों यह किया गया था आपका पंचकुला जिले में, यानी जो आपकी sub junior ranking badminton tournament का समापन आपका पंचकुला जिले में किया गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी राइट रहेगा। इस प्रतियोगिता में गर्ल्स डबल अंडर 17 आयु वर्ग में आंध्र प्रदेश की नव्या और तमिलनाडु की रक्षिता की टीम ने प्रथम स्थान और हरियाणा की पलक अरोड़ा और उन्नति हुड्डा ने दूसरा स्थान हासिल किया है। मिक्स डबल प्रतियोगिता में हरियाणा के मयंक राणा और पलक अरोड़ा ने प्रथम स्थान और आंध्र प्रदेश के भार्गव राम और उड़ीसा की प्रगति परिदा ने दूसरा स्थान हासिल किया है और इसका आयोजन किया गया था आपका पंचकुला जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? तो हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष आपके ज्ञानचंद गुप्ता जी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बंडारू दत्तात्रेय कौन से नंबर के हरियाणा के राज्यपाल हैं? तो बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा के अठारहवें नंबर के राज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हर साल वीर बाल दिवस को मनाने की घोषणा की गई है।
तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी 26 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हर साल वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि हरियाणा का पहला रोग नियंत्रण केंद्र किस गांव में बनाया जाएगा। हमारे पास फोर ऑप्शन है, नग्गल, सिरोही, भिरडाना या बरेली। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।